नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, bhutan के देश से एक नई खबर सामने आ रही है। सो, bhutan में बेसिकली एक कॉन्स्पिरेसी ट्रायल है जिसकी शुरुआत मोस्टली इस हफ्ते में होने वाली है। ये कॉन्स्पिरेसी ट्रायल जो है असल में तीन इंपॉर्टेंट, तीन उम्दा ऑफिशियल्स के खिलाफ यहाँ पे कॉन्स्पिरेसी ट्रायल शुरू की जाने वाली है। और ये तीनों के तीनों जो ऑफिशियल्स हैं असल में इनका एक काफ़ी बड़ी भूमिका थी in order to take over the Supreme Court of Bhutan and in order to take over the Royal Bhutan Army of Bhutan. तो जिसके चलते ये काफ़ी बड़ा केस बन चुका है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, पर्सनली मैंने कभी नहीं सुना कि bhutan जैसे देश से इस लेवल की कॉन्स्पिरेसी ट्रायल सामने आ रही है। तो I think ये काफ़ी बड़ी चीज़ है जो कि bhutan में होने वाली है। इनफैक्ट इतने बड़े लेवल पे जो ऑफिशियल्स हैं उनका अरेस्ट होना, उनके खिलाफ इस तरीके से ट्रायल चलनी, सुनवाई चलनी, ये भी मैंने पहली बार सुना है। तो मैं समझता हूँ ये काफ़ी बड़ी बात है ऑब्वियसली bhutan जैसे कंट्री के लिए जहाँ पर हमें ऐसी खबरें सुनने को नहीं मिलती हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे इस कॉन्स्पिरेसी ट्रायल के बारे में कि एग्जैक्टली यहाँ पे क्या हो रहा है, कौन-कौन वो लोग हैं जो कि इस ट्रायल में जिनके खिलाफ केस चल रहा है। और ऑल्सो जो आप यहाँ पे साइड में, राइट साइड में एक फोटो देख पा रहे हैं, ये यहाँ पर बेसिकली हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन एम्बेसी का इसमें क्या एंगल है, जिसमें कि ये वाली महिला एक काफ़ी बड़ा रोल निभा रही हैं। तो जानेंगे सब कुछ इस चीज़ के बारे में। फिलहाल जो है ट्रायल शुरू नहीं हुई है, तो हम बेसिकली आपको फैक्ट्स ऑफ the case के साथ थोड़ा जानकार करवाएंगे, बताएंगे किस तरीके से जो है चीज़ें अभी तक डेवलप हुई हैं। तो उतनी ही चीज़ आपके साथ यहाँ पे शेयर करने की कोशिश करी जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। कोई भी आपको डाउट या कोई भी क्वेरी है तो मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। studyIQ ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store. और ऐप पे आपकी यूपीएससी परीक्षा की तैयारी को आसान करने के लिए हमने लॉन्च किया है एक बहुत ही महत्वपूर्ण पास्ट prelims डिस्कशन कोर्स। इस कोर्स में हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है और यदि आप तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली अगर आपका 2021 में प्रथम अटेम्प्ट है, तो इस कोर्स को बाय करना बिल्कुल भी ना भूलें। राइट। सो जैसा कि आप देख सकते हैं द हिंदू न्यूज़पेपर ने इसको कवर किया और ये जस्ट कल ही की बात है। द हिंदू का ये हेडलाइन को देख सकते हैं, Bhutan conspiracy trial to begin this week. थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, बी स्लाइटली पेशेंट। जितना हो सकेगा इस चीज को आसान भाषा में और आसान वर्डिंग्स में आपको समझाने की कोशिश करी जाएगी। देखिए, सबसे पहले केस को समझ लेते हैं। तो मैंने आपको ब्रीफली तो बता ही दिया है कि ये जो केस है असल में तीन उम्दा ऑफिशियल्स, तीन इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं जो कि bhutan सरकार में काम कर रहे थे।
ये जो तीन ऑफिशियल्स हैं इनके ऊपर आरोप क्या है? तो इनके ऊपर आरोप ये है कि ये असल में प्लॉट कर रहे थे to topple and take over the various top jobs, एक तो सुप्रीम कोर्ट में और एक रॉयल भूटान आर्मी में। तो तीन लोग हैं, तीनों के नाम आपको बताऊंगा, तीनों के जो करंट जो उनके पद हैं वो भी आपको बताऊंगा और किस तरीके से ये सुप्रीम कोर्ट में और भूटान आर्मी में इनको टेक ओवर करने की कोशिश कर रहे थे, इसके बारे में भी जानकारी आपके साथ शेयर करी जाएगी। ये केस जब सामने आया था तो असल में ये केस सामने आया था फरवरी 17 को। उसी दिन भूटान की पुलिस ने इन तीनों लोगों को अरेस्ट कर लिया। जैसे ही इनको अरेस्ट किया गया, इनका केस चला गया थिम्फू की कोर्ट में। ये जो केस चला गया था थिम्फू की कोर्ट में, आप ऐसा मान लीजिए this was something a sort of a preliminary hearing, यानी कि सबसे पहले लेवल की हियरिंग हो रही थी और उस हियरिंग में थिम्फू की उस कोर्ट ने इनको बेल देने से इनकार कर दिया। आप यहां पे देख सकते हैं Bhutan Supreme Court justice and Pema Gatshel जज detained in alleged conspiracy case, और इसमें जो तीन लोग जिनको की अरेस्ट किया गया था इनको बेल डिनाई कर दी गई थी। अब ये केस जो है आगे बढ़ रहा है। जो तीन ऑफिशियल्स हैं ये कौन-कौन हैं? सबसे पहले इसमें सुप्रीम कोर्ट के जज हैं जिनका नाम है क्विनले शेरिंग, और ये काफी इंपॉर्टेंट इंसान है क्योंकि ये केवल एक सुप्रीम कोर्ट के जज नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज हैं। सेकेंडली इनके साथ एक एसोसिएट जस्टिस हैं जिनका नाम है येशे दोरजी, और उसके बाद तीसरा जो इंसान है that is the royal bodyguard. ये royal bodyguard basically royal Bhutan army से ही इनको चुना जाता है। रॉयल बॉडीगार्ड बेसिकली वो होते हैं जो कि भूटान के किंग, जो किंग की फैमिली है और उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है रॉयल बॉडीगार्ड। इसमें ब्रिगेडियर थिनले टोबगे। सो बेसिकली ये तीन लोग हैं जिनके खिलाफ ये आरोप लगाए गए हैं। क्या-क्या चार्जेस लगाए गए हैं? इनके खिलाफ आरोप हैं कि इन्होंने म्यूटिनी को अबेट किया है, यानी कि हो सकता है कि इसके चलते शायद ये पूरी की पूरी भूटान की जो किंग की फैमिली थी उसको मारने की या उसको टेक ओवर करने की कोशिश भी कर सकते थे। नेपोटिज्म का चार्ज, फेवरेटिज्म का चार्ज लगाया गया है, misappropriation of RBG funds, royal Bhutan guard के जो फंड्स हैं उसका गलत इस्तेमाल, गलत तरीके से उनको साइफन ऑफ करना, fictitious documents to secure loans, ये सभी की सभी जो चीजें हैं इनके ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं। I hope अभी तक आपको केस समझ आ गया कि तीन लोगों के ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं और इनको बेल डिनाई कर दी गई है और इनके खिलाफ ही जो कॉन्स्पिरेसी ट्रायल है वो आगे जाने वाली है। अब इस पूरे के पूरे सिनारियो में जो इंडियन एम्बेसी का एंगल है इसको समझ लीजिए। असल में ये जो महिला है इनका नाम है मिस वांगमो। ये महिला असल में इंडियन एम्बेसी में एक फॉर्मर प्रोटोकॉल सेक्रेटरी के रूप में काम कर रही थी। ये 2016-17 तक की बात है जब ये प्रोटोकॉल सेक्रेटरी के रूप में काम कर रही थी और काफ़ी ज़्यादा इनके अच्छे कॉन्टैक्ट्स थे, कई सारे लोगों के साथ इनके कॉन्टैक्ट्स थे which included a lot of senior officials Indian embassy में, भूटान की अथॉरिटीज़ में, भूटान के अन्य कई सारे लोगों के साथ इनके अच्छे खासे कॉन्टैक्ट्स थे।
हुआ क्या कि इनके खिलाफ कुछ चार्जेस लगाए गए थे, 2019 की बात है, दो साल आज से दो साल पहले की बात है, और इनको हिरासत में ले लिया गया था। इनके खिलाफ जो चार्जेस थे वो थे सेडिशियस चार्जेस, सेडिशियस एलिगेशंस इनके खिलाफ लगाए गए थे और आज भी लगभग दो साल के बाद भी ये कस्टडी में ही हैं और दो साल के अंदर अंदर इनकी बहुत सारी पूछताछ हुई। इनफैक्ट जो अभी मैंने आपको बताया कि पहले जो तीन अरेस्ट हुए हैं वो तीनों के तीनों अरेस्ट भी इसी पूछताछ के चलते हुए हैं। जो ये पूछताछ इनसे हो रही थी, इसी पूछताछ के चलते ये एसर्टन किया गया कि असल में ये तीन लोग भी मिले हुए हैं जो कि कहीं ना कहीं bhutan की गवर्नमेंट को, अ, अ, डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को टेक ओवर करने की कोशिश कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। So the arrest in February they are believed to come have come as a result of her interrogation, ये भी यहाँ पे माना जा रहा है। और ये चीज़ इनफैक्ट पुलिस ने भी ऑलरेडी क्लियर कर दी है कि यहाँ पर जो अरेस्ट किए गए हैं असल में मिस वांगमो की वजह से ही हम ये अरेस्ट तक पहुँच पाए हैं, right. But at the same time we should not forget कि ये भी हिरासत में है और इनके खिलाफ कई सारे चार्जेस हैं विच इंक्लूड्स सेडिशियस चार्जेस और इनके खिलाफ क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के चार्जेस भी हैं जो कि कुल मिला के ग्यारह चार्जेस हैं। नाउ अगर आप देखें, अब कहानी यहाँ तक तो क्लियर है, इसके बाद क्या हो रहा है, as I told you in the beginning, Bhutan जैसे देश के लिए ऐसी चीज़ होनी अपने आप में बहुत बड़ी बात है, तो इसकी काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है bhutan के कई सारे न्यूज़पेपर्स में। सो bhutan का एक न्यूज़पेपर है जिसके एडिटर हैं जिसका, जिनका नाम है टेंजिंग लंगसाम। टेंजिंग लंगसाम एक एडिटोरियल में लिख रहे थे कि ये जो तीन लोग अरेस्ट करे गए हैं इन्होंने अपनी टेस्टिमोनीज में बताया है कि हमको असल में ड्यूप किया गया है मिस वांगमो के द्वारा, यानी कि हमको मैनिपुलेट किया गया है, हमको कोअर्स किया गया है मिस वांगमो के द्वारा, जिसके चलते आज हम इस स्थिति में पहुँच चुके हैं। The three officials have said that they had been duped by Miss Wangmo into thinking that their actions were in line with the wishes of some higher authorities in Bhutan. Very interestingly, ये जो ऑफिशियल्स हैं इन्होंने यहाँ पर यह भी बताया है कि मिस वांगमो असल में टेक्निक क्या यूज करती थी। इसको सुनिए, ये काफी इंटरेस्टिंग है। तो होता क्या था कि मिस वांगमो किसी को भी अपने कॉन्फिडेंस में लेने के लिए what she used to do was एक बहुत ही पुरानी टेक्निक इस्तेमाल करती थी। ये क्या करती थी, सबसे पहले उस इंसान को दिखाती थी अपनी कुछ फोटो, कि एक फोटो दिखा दी कि देखिए मैं इस पर्टिकुलर हायर अथॉरिटी के इंसान के साथ मिल चुकी हूँ और मेरी फोटो भी है। उसके बाद यहाँ वहाँ थोड़े बहुत बड़े-बड़े नाम गिराती थी ये दिखाने के लिए कि मेरी तो पहुंच बहुत ऊपर तक की है। उसके बाद suddenly in the middle of the conversation वो इस तरीके से प्रिटेंड करती थी कि उनको फोन आ रहा है किसी हायर अथॉरिटी से, एंड उसके बाद ये भी बोलती थी कि ये हायर अथॉरिटी बार-बार उनको फोन करती भी रहती है, ठीक है, जबकि एक्चुअली वो फोन जो था वो उनके किसी फैमिली मेंबर से आ रहा था। तो ये टेक्निक्स थी जिसके चलते bhutan के कई सारे ऑफिशियल्स को ऐसा माना जाता है कि मिस वांगमो के द्वारा पागल बनाया गया या फिर मैनिपुलेट किया गया, जिसके चलते ये बड़े-बड़े ऑफिशियल्स यहाँ पर आज इस परिस्थिति में पहुंच चुके हैं। तो देखिए, फिलहाल तो इतने ही फैक्ट्स सामने आए हैं क्योंकि अभी ट्रायल को केस गया नहीं है। जैसे ही केस ट्रायल को जाएगा उस टाइम पे जाके ये असर्टन किया जाएगा कि एग्जैक्टली मिस वांगमो के ऊपर क्या-क्या चार्जेस हैं और जो तीन लोग जिनका नाम मैंने आपको बताया इनके ऊपर भी एग्जैक्टली क्या-क्या चार्जेस हैं। और ट्रायल के जाने के बाद ही हमें मालूम पड़ेगा कि एग्जैक्टली यहाँ पे इनको क्या सज़ा होगी, होगी भी या नहीं होगी। ये सब चीज़ें फिलहाल देखनी बाकी हैं। लेकिन as I told you, the case is very very interesting. The only reason is because it is coming from a country like Bhutan. जुड़े रहिए हमारे साथ, आपको अपडेट किया जाएगा जैसे ही कुछ नई डेवलपमेंट्स होंगी। तब तक के लिए thank you for listening, stay tuned and stay safe.